हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका यूनिवर्स क्लासेस में। मैं राम सिंह आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल यूनिवर्स क्लासेस में। कैसे आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे और अपने अपने घर पर सुरक्षित होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एसआई और CI के ट्रिक की। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे साथ जुड़ना जरूर जुड़िए, जिससे कि हम ऐसे ही मैथ की ट्रिक वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, हम स्टार्ट कर रहे हैं मैथ ट्रिक की, जिसमें आज हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बेस्ट पे बेस्ट ट्रिक की। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कंसेप्ट। यदि आप कंसेप्ट जान जाएंगे तो आप ट्रिक अपने आप ही बना लेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे साधारण ब्याज की, उसके बाद हम समझेंगे साधारण ब्याज में कैसे कैसे क्या अप्लाई होता है। सबसे पहले हम साधारण ब्याज की जब बात करते हैं तो यदि हम मान लेते हैं कि आपने या फिर हमने सौ रुपये बैंक से उधार लिया है, जिसका रेट है यानी कि दर है दस प्रतिशत और हमने तीन वर्षों के लिए लिया है। तो चलिए देखते हैं साधारण ब्याज में क्या होता है कि आपका जो मूलधन होता है यानी कि जो प्रिंसिपल होता है, अमाउंट होता है, वो सभी आप तीन वर्ष के लिए या फिर दस वर्ष के लिए लें, वो सब सभी वर्षों के लिए सेम होता है। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, वो हर जो है वर्ष चेंज होता रहता है। तो आइए शुरुआत कर देखते हैं कैसे क्या डिस्कस। साधारण ब्याज की बात करेंगे हम पहले वर्ष के लिए हमारा जो मूलधन है सौ रुपये है, रेट हमारा दस परसेंट है और हमको हम सबसे पहले बात करेंगे एक वर्ष का, यहाँ निकालेंगे एक वर्ष का, यानी दिख रहे आप देख पा रहे हैं पहले वर्ष का लिखा हुआ है। तो जब एक वर्ष का निकालेंगे हम तो हमारे पास ब्याज कितना आएगा, ये ये दो जीरो दो जीरो गया, हमारे पास ये ब्याज आ गया दस रुपये, यानी कि पहले वर्ष के लिए हमारा ब्याज कितना है दस रुपये है। तो जब अब बात करते हैं दूसरे वर्ष के लिए, दूसरे वर्ष का ब्याज, दूसरे वर्ष का ब्याज भी वही हो जाएगा हमारा। ये सौ हमारा मूलधन है, ये दर है, ये अपन सौ है। जो साधारण ब्याज का सूत्र होता है ये होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय अपान में हंड्रेड। तो हम समय को एक वर्ष के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं। एक वर्ष का क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको चक्रवृद्धि ब्याज को इसी तरह से निकालना होता है। हमारा यहाँ से भी आएगा दस रुपये दूसरे वर्ष के लिए, और ऐसे ही हमारा तीसरे वर्ष के लिए भी साधारण ब्याज आ जाएगा हमारा दस रुपये, यानी कि इस मूलधन वही है, दर वही है, समय एक वर्ष का निकालना है हम, तो ये हमारा हो जाएगा दस रुपये। यानी कि कुल तीन वर्षों का जो हमारा साधारण ब्याज होगा वो दस रुपये पहले वर्ष का, दस रुपये दूसरे वर्ष का, दस रुपये तीसरे वर्ष का, हमारे पास हो जाएगा तीस रुपये। ये तो हो गया हमारा साधारण ब्याज। इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं, मान लीजिए सौ रुपये हमारा मूलधन था और ये हमारा दर दस परसेंट है और समय हमारे पास कितना है तीन वर्ष का है, और अपान में जब हंड्रेड करेंगे तो हमारे पास दो जीरो दो जीरो गया, दो जीरो दो दस दिया तीस, हमारे पास तीस रुपये आ गया। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज को हम इस तरह से नहीं निकाल सकते हैं, इसीलिए हमने एक एक वर्ष का अलग अलग निकाला है। आइए अब बात करते हैं कि हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालते हैं।
दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज जैसे कि नाम से ही क्लियर हो जा रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि हर ईयर का जो होता है वो अमाउंट जो होता है अलग अलग चेंज होता रहता है। यानी कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है वो ब्याज पे भी ब्याज लगता है, उसीलिए वो होता है क्या, चक्रवृद्धि ब्याज। चलिए देखते हैं, ये होता है चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज जो होता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट एक सर्कल की तरह होता है। जैसे मान लीजिए हमारा सौ रुपये मूलधन है, इस पर जो भी ब्याज आएगा वो अगले अगले वर्ष के लिए इसमें जुड़ जाएगा, वो अगला हमारा क्या हो जाएगा, मूलधन हो जाएगा। यानी कि जो पिछले वर्ष का हमारा मूलधन था प्लस जो ब्याज था वो जोड़ करके अगले वर्ष के लिए हमारा क्या हो जाएगा, मूलधन हो जाएगा। चलिए देखते हैं इसको कैसे करेंगे हम लोग। सबसे पहले मूलधन सौ रुपये है, दर जो है दस प्रतिशत का है और समय तीन वर्ष का है। तो इसमें एक एक वर्ष का सेपरेट निकालेंगे, उसके बाद हम देखते हैं कैसे क्या आता है। सबसे पहले पहले वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, मूलधन हमारा सौ है, दर दस परसेंट है, अपन सौ, यानी कि दो जीरो दो जीरो गया, ये दस रुपये हमारे पास आ गया पहले वर्ष के लिए। अब जो दूसरे वर्ष के लिए हमारा मूलधन हो जाएगा वो पिछले वर्ष का मूलधन हमारे पास कितना था, सौ रुपये, और प्लस जो ब्याज कितना मिला था हमको, दस रुपये ब्याज मिला था, तो हो जाएगा एक सौ दस रुपये। यानी कि जो दूसरे वर्ष के लिए हमारे पास जो मूलधन हो जाएगा वो हो जाएगा एक सौ दस रुपये, जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो एक जीरो से एक जीरो गया और फिर एक जीरो से एक जीरो गया, यानी कि आ गया हमारे ग्यारह रुपये। ये दूसरे वर्ष का जो हमारा ब्याज है, कंपाउंड इंटरेस्ट है, चक्रवृद्धि ब्याज है, वो हमारे क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपये हो जाएगा। अब हमको क्या करना है, ग्यारह रुपये हो गया। अब जो है तीसरे वर्ष के लिए, तो जब तीसरे वर्ष का निकालेंगे, तो जब तीसरे वर्ष का हम निकालेंगे तो पहले का मूलधन कितना एक सौ दस था, अब ग्यारह जोड़ देंगे तो हो जाएगा हमारे पास कितना, एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगा वो मूलधन तीसरे वर्ष के लिए। यही हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। हो गया एक जीरो से एक जीरो गया। और जब एक सौ इक्कीस में जब दस से भाग देंगे तो आएगा बारह पॉइंट वन, ये हमारा तीसरे वर्ष का ब्याज हो जाएगा। तो अब देखते हैं तीनों वर्षों का जो ब्याज हमारा है वो कितना रुपया है। टोटल तीन वर्षों का ब्याज, ये दस रुपये हमारा पहले वर्ष का हो गया, ग्यारह रुपये हमारा दूसरे वर्ष का, और बारह पॉइंट वन यानी ट्वेल्व पॉइंट वन रुपये जो हमारे पास तीसरे वर्ष का। तो टोटल जब जोड़ेंगे हम तो हो जाएगा तैंतीस पॉइंट वन, यानी कि तैंतीस दशमलव एक रुपये हमारे पास तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज आया है। अब इस तरह से यदि आप एग्जाम में सॉल्व करते हैं तो काफ़ी समय लग जाता है और कई लोग आपसे आगे निकल जाएंगे। तो हम बात करेंगे जो मेन ट्रिक है, ट्रिक की बात करते हैं यहाँ पे हम। आइए देखते हैं क्या है। एक हम आपको टेबल बता रहे हैं जो कि इसमें सिर्फ दो वर्ष और तीन वर्षों के लिए बताए हैं और सिर्फ पाँच प्रतिशत और दस परसेंट के लिए है। दोस्तों अधिकतर जो पूछा जाता है वो दो वर्ष और तीन वर्ष के लिए ही पूछा जाता है और पाँच परसेंट और दस परसेंट का ही अधिकतर पूछा जाता है, ठीक है। तो इसके नेक्स्ट वाली वीडियो में हम एक अच्छा सा चार्ट बनाएंगे जिसमें हम दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष और पाँच वर्ष तक का टेबल आपको देंगे। उसमें दो परसेंट से लेकर दस परसेंट, पंद्रह परसेंट तक का हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम जो हमारा क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट जो है यहाँ से यहाँ तक का है।
चलिए देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले मान लेते हैं इसमें जो ट्रिक होता है P into rate upon hundred, यानी प्रिंसिपल हो जाएगा यानी मूलधन, रेट जो दर होता है अपान में हंड्रेड। अब दर कौन सा होता है, जो इसमें दिया हुआ है, जो मैंने अभी आपको बताया है यहाँ पे, ये रेट है, दर है, ठीक है, इसी को रखना है। चलिए देखते हैं हम इसको हम लोग कैसे क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं दस हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष के अंत में कितना चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा। अब हमारा मूलधन क्या है, पी कितना है, टेन थाउजेंड है, यानी दस हज़ार है। रेट क्या है हमारा, पाँच प्रतिशत है, और टाइम क्या है, दो वर्ष है। तो इसके पहले का जब हमने टेबल डिस्कस किया है, देखते हैं कि दो वर्ष का रेट हो जाता है क्या होता है। तो ये दो वर्ष का जो होता है दस परसेंट की दर से इक्कीस रुपये हो रहा है, सॉरी पाँच परसेंट है। तो जो दो वर्षों का रेट होता है, यानी कि दो वर्षों का जो हम रेट लिखते हैं वो टेन पॉइंट टू फाइव लिखते हैं पाँच परसेंट के रेट से, ठीक है। तो इसी को हमको फिल कर देना है, इसका हमारा आंसर आ जाएगा। बस दस सेकेंड से बीस सेकंड का काम है, यानी कि दस टेन थाउजेंड हो जाएगा इंटू रेट हमारा दस पॉइंट पच्चीस अपान में हंड्रेड, ठीक है। ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब जब एक हज़ार यहाँ सौ बचा है, सौ में जब दस पॉइंट पच्चीस से हम गुणा करेंगे तो हमारा आ जाए एक हज़ार पच्चीस रुपये। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो यही हमारा चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। आप देख पा रहे हैं कितने कम टाइम में और कितनी जल्दी से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इसी तरह की वीडियो हम लाते रहेंगे। और यदि आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक की वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे हम वीडियो बना सकें। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। मिलेंगे जल्द ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।